हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको छठी कक्षा में संस्कृत का आठवां पाठ Suktistabakah इसके श्लोकों का अनुवाद करवा रही हूँ। ध्यान से सुने। उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथ ही, न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः। उद्यमेन परिश्रम से ही सिद्ध होते हैं, सफल होते हैं कार्याणि, सभी काम न मनोरथ, न केवल चाहने से। कोई भी कार्य में सब, किसी भी कार्य में सफलता हमें करने से ही मिलती है, मेहनत करने से ही मिलती है, केवल चाहने भर से नहीं। न ही सुप्तस्य, उसी प्रकार सोए हुए सिंहस्य शेर के प्रविशंति प्रवेश करते हैं मुखे, मुख में मृगाह, हिरण या कोई भी जानवर। शेर, सोए हुए शेर के मुंह में कोई भी जानवर अपने आप प्रवेश नहीं कर सकता, उसे उसके लिए मेहनत करनी ही पड़ेगी, प्रयास करने पड़ेंगे। पुस्तके पठित है पाठ है जीवने नैव साधित है। जो पुस्तक में पढ़े गए पाठ को अपने जीवन में उसका आचरण नहीं करता, किम भवेत् तेन पाठेन, तो उस पाठ का क्या फायदा, जीवने यो न सार्थक है, जिसका हम अपने जीवन में उपयोग ना कर सकें। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति मानवाः, मीठे वचन बोलने से सभी मनुष्य संतुष्ट हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। तस्मात् इसलिए प्रियम ही वक्तव्यम, हमें मीठे वाक्य ही बोलने चाहिए। वचने का दृढ़ता, मीठा बोलने में कैसी कंजूसी या कैसी गरीबी। गच्छन पिपीलको याति योजना नाम शतान्यपि, चलती हुई छोटी सी चींटी भी सैकड़ों किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। योजना नाम होते कोस, एक योजन में चार कोस होते हैं और एक कोस में तीन किलोमीटर होते हैं। याति चली जाती है शतान्यपि सौ, कई किलोमीटर, सैकड़ों किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। अगच्छन बिना चले, वैन्त्योपि गरुड़ जो कि बहुत बड़ा है, पदम एकम न गच्छति, वो एक कदम की दूरी भी तय नहीं कर सकता। काके कृष्णे पिके कृष्णे को भेद है पिक काके, कौवा काला है, कृष्ण माने यहाँ काला है, इसका मीनिंग। कोयल, पिक माने होती है कोयल, कोयल काली है। इन दोनों में यानी कि कौवे और कोयल में क्या भेद है। वसंत समय प्राप्त है, लेकिन वसंत ऋतु आने पर काके काके है, पिके पिके, कौवा कौवा है और कोयल कोयल है, क्योंकि वसंत ऋतु आने पर कोयल कूकने लगती है अपनी मीठी आवाज में, तो पर हमें उनका अंतर पता चल जाता है। कौवे की आवाज कानों को चुभने वाली होती है और कोयल की आवाज सबको अच्छी लगती है। तो वसंत ऋतु आने पर जब कोयल कूकती है तो हमें कौवे और कोयल का अंतर पता चल जाता है। इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें।